आज में तहीं वाले आलू की सब्जी की रेश्मी लेकर आई हैं इसे बनाना बहुत ही आशान है और खाने में बहुत ही टेश्टी लगता है इसे आपको भी पड़ाठे के साथ फाइए मज़ा आजाता है इसे आप लेट राइस के साथ भी काल सकते हैं अगर आज की मेरी रेश्मी आपको अच्छी लड़े तो मेरी चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए कॉमेंट करना मत बूलिए तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं दही वाली आलो बनाने के लिए हमने आलो की शीलके हटाके ऐसे मेडियम साइट के क्यूब में काट लिए हैं यानि की पैटल सिक में हमने काट रखा है अब चलिए हम गैस के तरफ चलते हैं गैस के हमने दो बड़ा समझ तेल डालिया है गरम होने के लिए इसमें हम धीरे से आलो को अच्छे सित्राइक कर लिया है आप लेक सकते हैं इसके ब्राउन ब्राउन लागा गये हैं आलो अपनी 90 पर से पाख दी चुकी है अब हम इस इसके पे आलो को कडाही से निकाल लेंगे तो यहां पे हां समझ से इसके जाली जाल समझ से आलो को निकाल ले रही है हमने सभी आलू को बॉल में निकाल लिया आब हम कडाहे से एक्स्ट्रा तेल एक दुसरे बॉल में निकाल लेंगे कि अगर待 कम हैं तो उसे में average अगर दिल को हम निकाल के अलगा रखेंगी जादा जूड़ा सा जीरा धालें जोहें एक बड़ी वाली यांची दो-तिन लॉंग त्यव में उसके लगा हें लो करेंगे ज्यादा ब्राउं नहीं वोने जर्ष्ट इसका आरोमा तील में आजाना चाहिए तक तक हम इसे तील में गरम कर लेंगे जीरा ब्राउन हो चुका है अब हम इसमें तीन बड़ा प्याज पाड़ी हैं यहां पे हम चाड़े मेदर आपको आधा किलो आलो का बचा रहे हैं अगर आपको एक पावालो की बनाने हैं तो कौन की आधा कर लेंगे प्याज को हम बोल्डे ब्राउन होने का प्याज प्याज हो गई है अब हम यहां पे डालेंगे एक बड़ा चमच अद्रक लेक्सुन का पेश्ट और साथ में हम डालेंगे चाड़ से पास हड़ी में चीज जिसके इसकी कश्टापन जिस्तों चली जाए जब तक अपनी लहसुन भून रही है तब तक हम जही में मसाला तयार कर लेते हैं हमने यहां के घर की फ्रेज दही ली है एक कर लोरी इसमें हम डालेंगे दो चमच भनिया पॉडर तो जैसा कि हमने बताया आपको कि हम आधा क आधा कर दीजें दो चमच हमने लाल मिर्च डाला यह कास्मिली लाल मिर्च है इसके लाड़ आता है इसमें हम आधी चमच हल्दी रालेंगे और श्वात के नुशार हम नमग डालेंगे यानि कि मसाले की तयारी हम दही में ही कर लेंगे अब हम इसे एक चम्मश की मदद से अच्छे से खेटे में तो हमें सर्ही मसाले को दही के साथ खेटअ लेना है घ्लान रहे दगी रूम ट्रॉम पेचर से थाहिए अगर आपकी दही मेरे तार मेरे नहीं क्ता राइस की दालते हैं हडी हें और रचलों कर सकते हैं ये च्छोटे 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 मेरे अले चंडूने água प्रकाशली। तो बहुत ही टेश्टी तैयाद होती है तो आप दीख सब्साइं और चलिए प्याज लगर कर लेते हैं उस्लेम को शो कर लेंगे और प्याज को अधुना चल्स लेति हैं यानि कि जो हम सभी सब्जीव में प्याज भूंते ही अपना ही हमें खुना है अब हम फ्लेम को श्लो कर लेंगे और प्याज को मेडियम ठेंड़ा कर लेंगे तब हम दही जालेंगे इससे दही अपनी खटी नहीं है तो हमने फ्रेम स्लो कर लिया है अब हम इसमें मशाले के साथ दही जो तयार किये हैं उसे डाल देंगे इतनी सुन्दर कलर आई है आप भी देख सकते हैं बाद में हम दही को थोड़ा सा पानी से संघार के डाल देंगे अब हम जल्दी जल्दी दही को चलाएंगे अब हम फ्रेम तेज कर देंगे और जब तक दही अपना तेल नहीं छोड़े तक हम मशाले के साथ पकाएंगे ज्यान रहे हमें जल्दी जल्दी चलाते हुए पकाना है अब देख सकते हैं अपनी ग्रेवी जो है अच्छे सेफ्टूर चुके रहे हैं कड़ाई से हम अगग करते हैं तो यह अज़र हो जा रहा हा ने किनारे किनारे के तेर भी लिखने जगा हैं कलर भी अच्छी आगई हैं एक बड़ा खिर से देखोंगे अपनी ग्रेवी अच्छे से भून चुकी है दही बिल्कुल ही खटी है अब हम डालेंगे इसमें पानी तो हमने जिसमें दही मसाला तैयार किया था उसी बॉल में पानी में एक बॉल पानी राले रहे हैं अब हम इसमें रालेंगे फ्राइक आफ़ा आलो अपनी ग्रेवी की थिकनेस चाही है बस हमें इतनी ही ग्रेवी चाहिए कितना सुंदर कलर आया है अब देखनी से अभी इसमें उबार आने के बाद इसकी कलर और बढ़ेंगी तो चलिए हम इसे कभर करके तीन सी चार मिनट तक मेडियम फ्रेम पे पका रेते हैं चलिए हम अपनी सब्जी चेक कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं सब्जी की ऊपर तेल तैयर ने लगा है आलो तो अपनी 90% कूप हो ही चुकी थी मार्कमें तेल परसें कूप करना था था फिर भी हम एक आलो आपको स्दाल पूलस को इस बाद के भी खा दे रहे हैं है बहुत अच्री पकई है आलो की सब्जी अच्छे से गल जाय तो, कितना स्वाद आता है अब हम काईन इसमें जालेंगे गरम मशाला तो यह पे हम एक चमच गरम मशाला डाल रहे हैं गताल iphoneबल स्वाज में डालेंगे इ पश्तूरी मेथी को हम सेखके ख्रस्ट कर लेते हैं फिर डालते हैं इससे दही बादी सब्जी में बहुत ही अच्छा आरोमा आता है आप चाहें तो यहां पर हडा धनिया भी डाल सकते हैं लेकिन जब हम पश्तूरी मेथी डालते हैं तो इसकी तुष्पू के लिए हम धनिय पता को नहीं जाते हैं तो आके ऊपर है अब हम इसे एक शिदेर मिनट तक और पका के फिर फ्लेम को आफ करेंगे तो हम कभर करके पका लेते हैं चलिए हम सब्जी की प्लेटिंग कर लेते हैं तो आप तेख लिजे कितना बटना अपना दखी वाली आलू की सब्जी बनकर बैयार हुई है आपको सर्व कड़ते हुई भी दिखा देते हैं तो आपने देख लिया देही वाला आलू की सब्जी बनाना कितना आसान है और खाने में तो बहुत ही टेंटिंग लगता है तो फ्रेंज इस रिज़्पी को आप भी ट्राइब अश्के लुए किजी और मिल्यों इस अटो लाइक किजी शुप्सक्राइब किजी शेयर किजी और कमें तरना मैं की ट्राइब किए उन्यवाल